आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन क्या है, which of the following arrangements produces a stronger magnet electromagnet and why. इन दोनों में से किसमें ज़्यादा स्ट्रॉन्गर electromagnet होगा? ठीक है, इसमें बोल नहीं रखा है पर मैं मान के चलता हूँ कि ये जितने भी यहाँ पे सेल्स लगाए हैं ये आइडेंटिकल हैं। ठीक है, ये मेरा अजम्पशन है। अब देखो यहाँ पे एक electromagnet है। Electromagnet कैसे बनाया जाता है? एक सॉफ्ट आयरन का कोर लिया जाता है और उसके ऊपर जो है ऐसे आप वायर की वाउंडिंग चढ़ा देते हो। ठीक है, और इस वायर में ये जो वायर यहाँ पे है, इस वायर को अगर मैं करंट सप्लाई करूँ, ठीक है, तो उससे ना कुछ ना कुछ, तो उससे ना जब इसमें करंट फ्लो करता है तो ये मैग्नेटिक प्रॉपर्टी शो करता है, या यूँ कहें कि ये electromagnet की तरह बिहेव करता है। अब इस electromagnet में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पावर को कौन कंट्रोल करता है, मतलब किन फैक्टर्स पे अफेक्ट कर सकता है? तो दो, दो जो फैक्टर्स हैं जिनके ऊपर इसकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पावर डिपेंड करती है वो दो होते हैं। ठीक है, सबसे पहला फैक्टर होता है नंबर ऑफ टर्न्स। आप देख सकते हो कि अगर इसमें जो टर्न्स है, जैसे इस वाले में मैंने फाइव बनाए हैं, अगर किसी में ऐसे टेन टर्न्स है तो उसमें सेम अमाउंट ऑफ करंट में ज़्यादा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पावर निकलेगी। ठीक है, मान लो इसमें करंट I है तो इसमें सेम करंट पे अगर मैं सेम दूसरा सर्किट बनाऊं जिसमें सब कुछ सेम है, करंट भी सेम है, पर इसमें टर्न ज़्यादा कर दूं तो उसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पावर ज़्यादा होगी। और सेकंड होती है करंट। ठीक है, तो आप बोल सकते हो कि इसके अंदर जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पावर है वो इन दोनों पे डिपेंड करती है। तो अब देखो इन दोनों में किस चीज़ का फ़र्क है। आप टर्न्स देख सकते हो दोनों में बिल्कुल सेम बनाए गए हैं, मतलब ये चीज़ तो दोनों में क्या है, सेम रखी गई है, लेकिन क्या करंट दोनों में सेम होगा? नहीं। करंट डिपेंड किस पे करता है, हमें पता है V is equal to I R होता है, मानते हो इस बात को। तो देखो इसमें वोल्टेज जो है किसमें ज़्यादा है, ए में वोल्टेज ज़्यादा है, वोल्टेज बढ़ाओगे, ठीक है, रेजिस्टेंस यहाँ पे लगा नहीं है, और जो जो ये वायर है इसका रेजिस्टेंस दोनों में सेम ही होगा, तो रेजिस्टेंस जो है सेम है, तो V बढ़ाओगे तो I बढ़ेगा, तो इन दोनों में से इसमें करंट ज़्यादा है, तो करंट जिसमें ज़्यादा होगा उसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पावर भी ज़्यादा होगी। इस रीज़न से मेरा आंसर है ए। ठीक है, समझ गया होगा, समझ में आ गया होगा आपकी सबको कि ये काम हो कैसे रहा है। अगर आप इसको फॉर्मूले वाइज समझना चाहते हो तो B, B is equal to mu naught N I, ये फॉर्मूला होता है magnetic power of a solenoid का। ये जो सोलिनॉइड दिख रहा है ना, बस इसके अंदर आयरन का जो ये रॉड है ये इंसर्टेड नहीं है, पर अगेन सोलिनॉइड का जो खुद का मैग्नेटिक पावर है वो इस फॉर्मूले से गिवन होता है, जिसमें आप देख सकते हो एन जो है ये नंबर ऑफ टर्न्स को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, number of turns per unit length basically, but ठीक है इन दी एंड ये नंबर ऑफ टर्न्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये जो आई है ये करंट को रिप्रेजेंट कर रहा होता है, और ये जो न्यू नॉट है ये बेसिकली परमिएबिलिटी है। ठीक है, और कुछ नहीं। तो ये तो कांस्टेंट वैल्यू है, तो इन दोनों पे डिपेंड कर रहा है इसके ऊपर आने वाली मैग्नेटिक फील्ड। तो जितनी ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड उतना ही स्ट्रॉन्ग इसका electromagnetic power. Okay.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।